शोबेंद्र कंकराईने और उनके टीम के खिलाब फिर एफायार दर्ज दो निवेसकों ने दर्ज कराई एफायार जिले के बहुचर्ची डबल मनी मामले के सुत्रधार शोबेंद गंकरायन और उनके टीम के लोगों के खिलाप शिकायतों का आकड़ा बढ़ते ही जा रहा है फिर दो लोगों ने उनके खिलाप राशी डबल होने का लालस देकर लाखो रूपए की धोकादड़ी किये जाने की सिकाज की है जिसमें लांजी पुलीस ने अनिमिता जमा यूजना और धोकादड़ी के मामले में दो सिकाज दर्ज की है मिली जानकरुचार बता दे की लांजी थाना में दो लोगों ने सिकाज करते हुए पुलीस को बताया की राशी दूगनी करने का लालस देकर धोकादड़ी किया गया पुलिस ने बताया कि थाना में बालाखाट इसने नगर निवासी ब्रजेश मिश्रा ने शिकाद दिया कि 20 अप्रेल 2022 को बोले गाउं में शोबेंद गंकराई ने तामेश मंसूरे ने 2,08,000 रुपई की रासी दूगनी करने के नाम पर धुकादड़ी किया है वहीं सी तरह बालाखाट निवासी अजेश सिंगारे ने शिकाद किया कि बोले गाउं निवासी सोबेंद गंकराई ने तामेश मंसूरे और लाड़सा निवासी योगेश उराडे ने रासी दूगने करने के नाम पर उनसे 14,16,000 रुपई की धुकादड़ी की है पुलीस ने सभी के खिलाप IPC की धारा 420, 406, 122, 21, 21, 22, 23 आनिमिता जमाई योजना अधीनियम और दोकादड़ी के तहत मामला कायम कर जाच में लिया है